हलो एस्पिरेंट्स, वेलकम टू सिंपल ग्लासेज गवर्नेर्स और गवर्नर जनरल्स बहुती फेवरेट टॉपिक रहा है कमिशन का यहाँ पे हम लोग कोशिश करेंगे एक एक करके सारे गवर्नर्स और गवर्नर जनरल्स को स्ट्ध्पिक करें, जोड आपने टाम पिरिट में किये भारतवरश में और डेवलप्मेंट्स को डिटेल में स्ट्धि करें, कोशिश ज Mooiर एक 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 आप म Doll स्सेर चाहिए। उस पिक नजर डालते हैं, Battle of Plassey and Battle of Buxer, दो महतपून लडाईयां थी, जो प्रिटिश सरकार जीच चुकी थी, और अपना दब दबा, पूरे भारत वर्ष में कायम कर दिया था, Battle of Plassey के अगर बात करें, 1757 में ये हुई, and Battle of Buxer, 1764, Battles के उपर एक अलग से वीडियो लेक् 1972 में Warren Hesting को Fort William की कमान समालने के लिए दी गई, and 1972 में Warren Hesting को Fort William का Governor नेकुत करा गया, Warren Hesting के कारगाल को अगर डिटेल में पढ़ना हो, तो हमें उनकी reforms को तीन important sections में divide करना होगा, पहला था revenue reforms, तूसरा judicial reforms, and तीसरा trade reforms, जहां पे उनको अपने इन positive reforms के लिए जाना जाता है, उस हमें सारे reforms, revenue, judicial, and trade इन तीन categories में divided थे, एक एक करके हमें सारे reforms detail में study करेंगे, Warren Hesting के revenue reforms के अगर बात की जाए, 7770 में Bengal में फ़मीन आया, यानि भुकमरी, क्योंकि majority of the tax, majority of the revenue जो British East City Company कटा करती थी, वो farmer से कटा करती थी, अब क्योंकि फ़मीन आ गया था 1770 में, जितना administration में, Warren Hesting से पहले, Robert Clive जो थे, उन्होंने एक dual system introduce करा था, revenue system के लिए, East India Company ने ये dual system abolish कर दिया, अब जो दीवान की position थी, वो East India Company खुद निभा रही, revenue को collect करने का काम, East India Company अब खुद निभा रही थी, और इसी को दीवान बोलते है, dual system, तो कि abolish हो चुका था, East India Company revenue खुद collect कर रही थी, यानि East India Company दीवान बन चुकी थी, इसी reason की वज़े से, एक board of revenue BOR establish करा गया, Calcutta में, यहाँ पे एक और important development, जो treasury थी, वो पहले मुर्शिदाबाद में थी, जब ये reforms Warren Hesting लेके आये, तो treasury को मुर्शिदाबाद से, Calcutta shift करा गया, उसी साल, Calcutta को Bengal की capital भी बनाया facts, क्योंकि revenue reforms Warren Hesting लेके आये थे, उस reforms के तहत board of revenue बना था, क्योंकि East India Company revenue collection का काम अब direct अपने हाथों में ले चुकी थी, और इसी reason की वज़े से board of revenue BOR establish हुआ था, Calcutta को capital of Bengal कोशिद किया गया था, और treasury मुर्शिदाबाद से Calcutta transfer कर दे गई थी, अब क्योंकि company की माली हालत नहीं थी और जितना revenue company को collect करना था, वो उतना revenue नहीं आ रहा था, और इसी reason की वज़े से revenue reforms Warren Hesting लेके आये, उसी reforms के तहत board of revenue establish करा गया, यहाँ पे board of revenue ने एक बहुती important step लिया, अभी तक जो भी land, जो भी जमीन एक साल के लिए दी जाती थी, अब वो जमीन 5 साल के लिए auction क तरा दिये जाने का प्रवधान लेके आई, मतलब अब जमीन ऐसे ही नहीं दी जाएगी, अब जमीन अदर लेनी होगी, तो उसके लिए auction में आपको हिस्सा लेना पड़ेगा, और उची से उची वोली लगा के वो land आपको लेना पड़ेगा, पहले जो land एक साल के लिए लि और फालतू के fees, sas और fine पीजेंट्स पे लगाना abolish कर दिया गया, अब कोई भी पीजेंट्स पे यानि जो खेती करते थे उन लोगों पे फालतू का sas और fine अब नहीं लगाया जा सकता था, क्योंकि ये sas और fine abolish कर दिया गया था board of revenue के द्वारा, ये इतना बड़ा step board of revenue इस्टिया कंपनी की आमधनी को बढ़ाने के लिए किया था, लेकिन ये step कुछ जादा कारगर नहीं रहा, जितना सोचा था उतना revenue में बड़ातरी नहीं हुई, और जितने भी जमिदार ने auction के थूरू ये land लिया था, जमीने ली थी, और जो payment finalize की गई थी, वो payment उन्होंन नहीं रहा, और revenue जितनी सोची थी, इस्टिया कंपनी ने, उतनी revenue नहीं बड़ी, revenue reforms समझने के बाद, हम लोग पढ़ेंगे, judicial reforms के इस तरीके से Warren Hastings ने change किये, Warren Hastings का क्या रोल रहा, judicial reforms में, उनको समझने से पहले, Warren Hastings के कारेकाल के पहले, जो judicial process था, एक बार उसमे नज़र दालते हैं, नियाए किस तरीके से दिया जाता था उस समय पे, सबसे उपर होता था नवाब, और नवाब के direct नीचे होते थे जमीदार, नवाब को Chief Administrator of Justice का दरजा दिया गया था, वहीं पे जमीदार को Judges at lower level, यानि नेचले स्थर पे, डिसियन्स लेने का process, जमीदार को द जाता था उनका, और corruption में लिप थे, अब जब नवाब को Chief Administrator of Justice का title दिया हुआ है, इतनी बड़ी responsibility नवाब के कंदों पे दी गई थी, उन्होंने अपनी power का काफी misuse करा, तो generally, जो भी दो main pillars थे, Judicial reforms के, नवाब्स और जमीदार्स, दोनों ने ही अपना काम ठीक से नहीं कि तो question यहाँ पे अगर आए, Judicial reforms आने से पहले, वो कौन से दो important pillars थे, तो आपका answer होगा नवाब्स और जमीदार्स, जमीदार्स को बोला गया था Chief Administrator of Justice, जमीदार्स को छोटे लेवल पे Judge का role दिया गया था, दोनों नहीं अपना role के दाथ Justice नहीं किया, अपनी power का misuse करा, corruption म आने पड़े, Judiciary के नाम पे जो मजाग चल रहा था, उसको Warren Hastings ने अपने Judicial reforms के तहट streamline करने की कोशिश की, और इसी reason की वज़े से Warren Hastings अपने Judicial reforms ले किया आए, इन Judicial reforms के तहट जितनी भी district थी, हर district को दो तरीके की courts दी जानी थी, पहला था civil court, दूसरी criminal court, जितने भी civil cases रह करेंगे, criminal court को head करेंगे, या lead करेंगे, district level पे courts का प्रवधान Judicial reforms के तहट लाया गया, अगर वहाँ पे आपसे एक question पूचा जाए, क्या appeal का प्रवधान था Judicial reforms में, तो जी हाँ, बिल्कुर था, appellate courts भी बनाई गई थी, appellate court वो courts होती है, जहाँ पे appeal की जाती है, अगर क Muslim law experts को newt किया गया था, तो judges को assist करने के लिए, जो भी civil और criminal court में judges थे, उनको अपने decision making को बहतर बनाने के लिए, Hindu और Muslim law experts को उनको सौपा गया था, majority जो जनता थी इंडिया में, वो Hindu थी या Muslim थी, इसलिए, जो appointed judges हैं, वो अपना काम अच्छे से कर सकें, के इसकी गहराई त करने के लिए, ये एक बहुत ही important कदम था, जो Warren Hastings ने उठाया था, judicial reforms के पहर, district level courts के बाद, बात की जाए, appellate courts, जो cases, appeal के माध्यम से, इन courts में आते थे, district level courts ने अपना decision सुनाया, और जो अभियुक्त है, खुश नहीं है, वो satisfied नहीं है, उसके decision से, और उसको लगता है, उस चैसियात करें, terms based questions, frequently पूछे जाते हैं, इसको head कौन करता था, इसको governor head करता था, गवर्नर के साथ, दो judges और होते थे, civil court के बाद, criminal cases की highest court of appeal थी, सदर निजामत अदालत, अब इस court को head कौन करता था, सदर निजामत अदालत, इसको head कौन करता था, गवर्नर, गवर्नर के सा के द्वारा lead करी जाती, judiciary के process में कोई loophole ना रह जाये, इसको बहुत अच्छे से streamline किया था, judicial reforms के थूरू, और हैस्टिंग्स ने, district levels पे उन्होंने court बनाई, अगर कोई agreed person को लगता है, वहाँ पे उसे justice नहीं मिला, उसके लिए appellate courts का प्रवधान भी दिया गया, civil court अलग criminal court अलग बनाई, appellate court में भी civil cases के लिए court अलग थी, इसका नाम था सदर दिवानी अदालत, criminal cases के लिए भी एक अलग से court बनाई, इसका नाम था सदर निजामत अदाद, इसके बाद एक बहुत ही important कदम जो नोंने लिया था, इससे ये पता लगता है कि वो judiciary को एक बहुत ही important reforms, आए उस पर नजर डालते हैं, Warren Hashting ने regulate कर रहा था internal trade और इसी regulation के तहर दस्तक की प्रथा उने abolish कर दी थी, दस्तक एक बहुत बड़ा loophole था और इसी loophole की वज़े से बहुत सारा revenue East India Company lose कर रही थी, यहाँ पर जरूरी हो जाता है हमारा समझना कि दस्तक था क्या, आए दे on their private trade, मतलब एक तरीके का यह permit था, जो European traders, mostly British East India Company के officers, को exempt करता था, कि अगर वो कोई private trade करते हैं, तो उस private trade के लिए उनको custom duties और transit duties ना के बराबर देनी होती थी, या नहीं देनी होती थी, और इसी reasons की वज़े से, बहुत सारे British East India Company के officers, private trade करते थे, सामान इंडिया से उठात और उसे काफी ज़्यादा profit कमाते थे, इस पूरे process के लिए, दस्तक जो कि एक permit था, उस permit के थूरू, उस permit की वज़े से, इंडिया से यूरोप में ले जाने के लिए, जो custom duties देनी होती थी, वो custom duties और transit duties waived off थी, उन्हें नहीं देनी पड़ती थी, और इसी reason की वज़े से, वरन हैस्टिंग ने दस्तक को abolish करा और internal trade को regulate करा, वीवर्स यानि जो लोग मुनाई के काम किया गरते थे, उनके better treatment और conditions को ensure करा गया, कैलकटा में bank भी खुलवाया वरन हैस्टिंग ने, वरन हैस्टिंग ने एक uniform tariff लगाया 2.5% का, अगर आपको trade करना है Indian और non-Indian goods में, तो भले ही आप कोई भी हो, आपको 2.5% का uniform tariff देना होगा, तस्तक्त जैसे permit की वज़े से जो भी loopholes अब तक petitions enjoy कर रहे थे, उन loopholes को plug-in करने के लिए ये सारे trade reforms वरन हैस्टिंग लेके आए, Indian और non-Indian goods पे uniform tariff लगाया गया 5% का, एक बहुती important चीज इंट्रीज करी गई, uniform prepaid postage system, ये point भी आप याद रखिए, अभी तक पूछा नहीं गया है, आने वाले exam में पूछा जा सकता है, uniform prepaid postage system की शुरुआ वरन हैस्टिंग न की, as a part of their trade reforms, वरन हैस्टिंग चाहाँ जाने जाते हैं अपने positive reforms के कारण, वहीं पे expansionist policy की वज़े से उनका काफी नाम भी खराब हुआ, यहाँ पे हमें exam point of view से बस ये समझना है, कि वरन हैस्टिंग के time period में ये तीनों वार्स लड़ी गई, पैरी थी the royal war 1773 से 74, दूसरी थी first anglo maratha war 1775 से 82, और 30 war थी second anglo mysore war 1780 से 84 तक, इन तीनों वार्स में वरन हैस्टिंग की expansionist policy की वज़े से ही ये तीनों वा आया, wars related अलग video series start होगी, उसमें इस सारी wars detail में discuss की जाएंगी, lecture conclude करने से पहले, कुछ और important point जो वरन हैस्टिंग के कारकाल के time पे हुए थे, एक बार उन पे नज़र डालते हैं, exam point of view से ये भी जरूरी हो सकते हैं, आपको ये सारे के सारे points, या फिर इसमें से जो भी important points है पता होने चाहिए, उनका कारकाल रहा था 1773 से 1785 तक, regulating act of 1773 इनी के कारकाल के दौरान हुआ, इसके अलावा, asiatic society of bengal, ये एक important point है, आप कुछे comment section ने बताए, asiatic society of bengal, किसने establish करी थी, इसके अलावा, 1784 का fits in India act भी इनी के कारकाल के दौरान हुआ था, revenue reforms के तहट, इन्हो इन्होंने मुगल को जो pension जाती थी, वो pension भी बंद कर दी थी, इसके अलावा, ये point हमने cover किया था, treasury को इन्होंने मुर्शिदाबाद से कलकटा shift कर दिया था, आप मिरो comment section बताएए, किस साल में ये step लिया गया था, इसके बाद इसी समय, कलकटा को bengal का capital भी बनाया गया थ ये बहुत ही important point है, James Augustus Hickey, इन्होंने भारत का पहला Indian newspaper पब्लिश किया था, इसका नाम था बंगाल गजट, और ये भी Warren Hastings के कारेकाल के तवरान ही हुआ था, उसके लावा, Anglo-Mysore, Anglo-Maratha and Rohila Wars, ये हमने पिछली slides में देखा, land settlement का का काम, जो board of revenue establish करा था, उसने एक साल की ब के दोरान ही हुआ था, यहाँ पर ये सारे के सारे important developments थे, यो Warren Hastings के tenure में हुए थे, ये हमें पता होने चाहिए, इन सारे points में से MCQs draft किये जा सकते हैं, यहाँ पर ये chapter conclude हुआ, आप इसको revise करिए, आने वाले videos में, और भी important governor generals and vice-rolls के important developments हम लोग लेके आएंगे, I wish you all the best, study hard thank you